सुप्रिम कोट ने शुक्रवार को अपने एहम फैसले में राम जन्मु भूमी बाबरी मज़िद भूमी विवाद मामला स्थाई हल के लिए मध्यस्थता के लिए सौंप दिया। चीफ जस्टिस रंजन गोगोई के अध्यक्षता वाली पांच सदसिय समिधान पिट ने सभी पक्षकारों को सुनने के बाद यह फैसला किया। सुप्रिम कोट ने जस्टिस M.F. इब्राहिम कली फुल्ला अध्यात में गुरु श्री श्री रवी शंकर और वजिश्थ वकील श्री राम पंचु को मध्यस्थता नियूक्त किया। उचितम नयाले के सीवा निवरित नयधिश M.F. कली फुल्ला राम जन्म भूमी बाबरी मशिर मामली में मध्यस्थता करने वाले पैनल के मुख्या होंगे।